मधुबनी जिले के आरके कॉलेज में बिहार पुलिस की परीक्षा में शामिल होने आई परीक्षार्थियों ने जमकर हंगामा किया और कॉलेज परिसर में तैनात एनसीसी के कैडेट्स और सुरक्षा कर्मियों पर दुर्व्यवहार का आरोप लगाया। साथ ही जरूरी दस्तावेज होने के बावजूद परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं देने की बात कही। इतना ही नहीं, इन परीक्षार्थियों ने एडमिट कार्ड फाड़ दिए जाने का भी आरोप लगाया है।
हम नौ बज के चालीस मिनट में गए हुए थे बट हमको नहीं जाने दे रहे थे। एक सर हमको जाने दिए ये मार्कशीट देखकर तो फिर क्लास में हम बैठे उसके बाद सर हमको वहाँ से निकाल दिए गए। फिर हमको उसके बाद बोला कि बैंक का खाता लेकर आने के लिए अकाउंट नंबर। फिर हम अकाउंट नंबर लेकर गए फिर हमको नहीं जाने दिया। उसी समय नौ दस में एक लड़की आई उसको जाने दिया। दस बज के दस मिनट में आई थी।
जी तो आपको बता दें कि मधुबनी जिले के आरके कॉलेज में बिहार पुलिस की परीक्षा में शामिल होने आई परीक्षार्थियों ने हंगामा किया है। कॉलेज परिसर में तैनात एनसीसी के कैडेट्स और सुरक्षा कर्मियों पर दुर्व्यवहार का आरोप लगाते हुए वहां पे आए परीक्षा देने लोगों ने हंगामा किया। तो आपको बता दें कि उन्होंने ये भी आरोप लगाया है कि दस्तावेज होने के बावजूद उन्हें एग्जाम में नहीं जाने दिया गया और एडमिट कार्ड फाड़ देने की भी बात सामने आई है। आपको बता दें एक बार फिर से कि आरके कॉलेज में बिहार पुलिस की परीक्षा होने वाली थी, वहां पे शामिल होने आई परीक्षार्थियों ने हंगामा किया है। आपको बता दें कि वहां पर एनसीसी के कैडेट्स और सुरक्षा कर्मी मौजूद थे, जिन पर उन्होंने दुर्व्यवहार का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया। समस्तीपुर में बाइक सवार अपराधियों ने हथियार के बल पर चावल व्यवसायी से चार लाख पचास हजार रुपए कैश लूट कर फरार हो गए। घटना जिले के मथुरापुर ओपी क्षेत्र के मुक्तापुर तेल डिपो के पास की है। बताया जा रहा है कि पीड़ित समस्तीपुर दरभंगा मुख्य पथ के किनारे स्थित अपना मिल खोलने के लिए पहुंचे थे। इसी दौरान दो बाइक पर सवार छह अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया। घटना के बाद मौके पर पुलिस पहुंची और अपराधियों को धर पकड़ के लेकर गई। MASAUDHI थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक विवाहिता का शव पंखे से लटका मिला, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। मृतका की पहचान रुनती देवी के रूप में हुई है। वहीं घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बता दें कि मृतका के परिजनों ने ससुराल वालों पर हत्या करने का आरोप लगाया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है।